हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। ठीक है, आज हम आप सभी के लिए महत्वपूर्ण अनुच्छेद आर्टिकल लेके आए हैं। ये टॉपिक आपके एग्जाम के हर एग्जाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ठीक है, इससे एक से दो क्वेश्चन जरूर आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आज का आपका पहला क्वेश्चन है, वर्तमान समय में भारतीय संविधान में गणना की दृष्टि में से कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां हैं? ये तो आपको पता ही होगा कि तीन सौ पचानवे अनुच्छेद हैं और बारह अनुसूचियां हैं। ठीक है, तो ये तो बहुत सरल क्वेश्चन है। अगला है आपके लिए, संविधान के किस अनुच्छेद में यह अंकित है कि इंडिया अर्थात भारत राज्यों का एक संघ होगा? तो अगर हम इसके आंसर की बात करें तो ये अंकित है आपका अनुच्छेद वन में। किसमें? अनुच्छेद वन में अंकित है। और क्या अंकित है? भारत राज्यों का एक संघ होगा। क्या अंकित है? जो भारत या इंडिया राज्यों का संघ होगा। ऑप्शन ए हो जाएगा आपका अनुच्छेद वन। ठीक है, यहाँ तक क्लियर। भारतीय संविधान में किन अनुच्छेदों में नागरिकता संबंधी प्रावधान है? अगर ये पूछा जाए कि भारतीय संविधान के किन अनुच्छेदों में नागरिकता संबंधी प्रावधान है, मतलब जो नागरिकता के अधिकार होते हैं उनसे रिलेटेड उसमें लिखा हुआ है, तो वो है आपका अनुच्छेद पाँच से लेके ग्यारह तक। तो ऑप्शन बी आपका एकदम राइट आंसर हो जाएगा, अनुच्छेद पाँच से ग्यारह। ठीक है, भारतीय संविधान में नागरिकों का मूल अधिकार प्रदान करता है। जो भारतीय संविधान नागरिकों को मूल अधिकार प्रदान करता है, तो कौन से अनुच्छेद में लिखा हुआ है ये? तो ये लिखा हुआ है आपका अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक। ठीक है, तो ऑप्शन ए हो जाएगा आपका आंसर। यहाँ तक सभी लोगों को क्लियर। कौन सा अनुच्छेद अस्पष्टता का उन्मूलन करता है? तो अगर अस्पष्टता का उन्मूलन की बात करें तो कौन सा अनुच्छेद करता है? तो इसका आपका सही आंसर क्या निकलेगा? इसका निकलेगा अनुच्छेद सत्य है। ऑप्शन सी हो जाएगा सही आंसर। क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी। ठीक है, नेक्स्ट और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के पद के लिए पूर्ण निर्वाचन की योग्यता निर्धारित करता है? तो अगर इसके आंसर की बात करें तो अनुच्छेद सत्तावन। कौन करता है? अनुच्छेद सत्तावन, ऑप्शन डी हो जाएगा सही आंसर। ठीक है, किस अनुच्छेद के अंतर्गत भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार की गारंटी दी जाती है? तो ये अनुच्छेद उन्नीस के तहत। किसके द्वारा? अनुच्छेद उन्नीस के तहत। ऑप्शन ए आपका एकदम राइट आंसर निकलेगा इसका।
भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता दी गई है? तो अगर इसके आंसर की बात करें तो ये दी गई अनुच्छेद आपके उन्नीस वन ए में। कौन सा अनुच्छेद? उन्नीस वन ए, अनुच्छेद उन्नीस वन ए, ऑप्शन डी आपका एकदम सही आंसर निकलेगा, ठीक है। मौलिक अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है? आपको बत-, बताना है जो बच्चों के शोषण से संबंधित कौन सा मौलिक अधिकार है। तो इसका आंसर की बात करें तो अनुच्छेद 24 हो जाएगा, ऑप्शन डी एकदम आपका सही आंसर निकलेगा, ठीक है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अल्पसंख्यकों के हितों के संरक्षण की व्यवस्था है? तो इसका आपका सही आंसर निकलेगा अनुच्छेद 29, ऑप्शन बी एकदम सही हो जाएगा, ठीक है। कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत भारत का सर्वोच्च न्यायालय नागरिकों को मौलिक अधिकारों की रक्षा करता है? तो ये करता है, ऑप्शन हो जाएगा आपका अनुच्छेद 32, ऑप्शन डी हो जाएगा सही आंसर है। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन में कुछ भी दिक्कत आए, कोई भी डाउट हो, तो आप कमेंट बॉक्स में क्या कर सकते हो, कमेंट कर सकते हो, ठीक है। और अगर आपको इसकी PDF चाहिए या आप हमारे जो चैनल है इसके न्यू अपडेट एवं Notes होते हैं, PDF होती है, उन सभी को आपको हमारा जो एक टेलीग्राम चैनल हमने आप सभी की सुविधा के लिए बना रखा है उस पर जाके मिल जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन क्या है, भारतीय संविधान के किन किन अनुच्छेदों में राज्यों के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख है? तो बताओ जल्दी से। इसका आपका हो जाएगा अनुच्छेद 36 से 51, सी ऑप्शन आपका सही आंसर हो जाएगा। भारतीय संविधान क्या है क्वेश्चन, भारतीय संविधान के अंतर्गत कल्याणकारी राज्यों की अवधारणा निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो अनुच्छेद 39 में, तो आपका बी जो ऑप्शन है एकदम सही हो जाएगा, ठीक है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकारों को ग्राम पंचायत के गठन का निर्देश देता है? तो कौन सा हो जाएगा इसका आंसर? इसका आंसर सही निकलेगा आपका अनुच्छेद 40, ऑप्शन डी आपका सही आंसर निकलेगा, ठीक है। बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया है? तो अगर इसके आंसर की बात करें तो क्या निकलेगा आपका अनुच्छेद इक्यावन ए, अनुच्छेद इक्यावन ए में, ठीक है, ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, मैं उम्मीद करता हूँ।
भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों की चर्चा की गई है? अगर इसके आंसर की बात करें तो अनुच्छेद पचास ए में भारतीय संविधान, जो भारतीय संविधान है उसमें अनुच्छेद पचास ए में मौलिक कर्तव्यों की चर्चा की गई है। ऑप्शन ए हो जाएगा सही आंसर। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, आपका उसको रिप्लाई हम जरूर देंगे, ठीक है। किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति पर महाअभियोग चलाया जा सकता है? तो ये अनुच्छेद छिहत्तर के तहत, ऑप्शन सी हो जाएगा आपका सही आंसर। संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी, जिनका प्रयोग वह स्वयं या अपने अधिकारियों के द्वारा करेगा। तो इसका आंसर हो जाएगा अनुच्छेद तिरपन, ऑप्शन सी हो जाएगा अनुच्छेद तिरपन के तहत निहित होता है ये, ठीक है। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत मंत्रीगण सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी हैं? अगर इसके आंसर की बात करें तो अनुच्छेद पिचहत्तर, क्या हो जाएगा अनुच्छेद पिचहत्तर, ऑप्शन सी आपका राइट आंसर निकलेगा। भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है? तो अगर इसके आंसर की बात करें तो ऑप्शन डी निकलेगा अनुच्छेद उनासी, ऑप्शन डी हो जाएगा सही आंसर। भारत के संविधान के अनुसार दो सत्रों बीच छह माह के अंतराल की अनिवार्यता का उल्लेख करता है, कौन सा अनुच्छेद करता है? अनुच्छेद पिचासी, ऑप्शन डी आपका एकदम राइट आंसर निकल के आएगा, ठीक है। राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोकसभा को भंग कर सकता है? तो अनुच्छेद ऑप्शन हो जाएगा पिचासी बी, अनुच्छेद पिचासी बी के तहत। ऑप्शन आपका क्या निकलेगा? वो ए निकलेगा, ठीक है, सही आंसर। तो चलो हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा संसद की संयुक्त बैठक का प्रावधान किया गया है? चलो बताओ आंसर। तो जो अनुच्छेद 108 है इसके तहत संयुक्त बैठक का प्रावधान किया गया है संसद की, ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा राइट आंसर। लोकसभा एवं राज्यसभा के संयुक्त के अधिवेशन के विषय में प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? तो ये अनुच्छेद 108 हो जाएगा आपका सही आंसर, ऑप्शन बी निकल के आएगा इसका, ठीक है।
संविधान के किस अनुच्छेद में धन विधेयक की परिभाषा दी गई है? यदि जो संविधान के कौन सा ऐसा अनुच्छेद है जिसमें धन विधेयक की परिभाषा दी गई है, तो ये आपके अनुच्छेद 110 में दी गई है। ऑप्शन सी निकलेगा आपका आंसर। अगला क्वेश्चन है, कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति में अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान करता है? ऐसा कौन सा अनुच्छेद है जो भारत के राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान करता है? तो वो आपका अनुच्छेद 123 ऑप्शन सी निकलेगा। ठीक है, आगे चलते हैं। संविधान के किस अनुच्छेद में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पर महाभियोग चलाए जाने का प्रावधान है? इसका आंसर आपका हो जाएगा अनुच्छेद 124 में भाग नंबर उसका 4। ठीक है, ऑप्शन सी निकल के आएगा आपका। इंपॉर्टेंट अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति के सर्वोच्च न्यायालय से संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत परामर्श ले सक परामर्श ले सकता है? तो अनुच्छेद 143 के तहत ऑप्शन डी निकलेगा आंसर। सर्वोच्च न्यायालय अपने द्वारा सुनाए गए किसी निर्णय या आदेश का पूर्ण अवलोकन कर सकता है। यह अर्थव्यवस्था यह व्यवस्था संविधान के किस अनुच्छेद में उपस्थित है? इसका आपका सही आंसर निकलेगा अनुच्छेद एक सौ सैंतीस, ऑप्शन सी निकलेगा। यहाँ तक सभी लोगों को क्लियर हो गया होगा। चलो आगे चलते हैं हम लोग। किस अनुच्छेद के तहत अवशिष्ट शक्तियों केंद्र के पास है? इसका हो जाएगा आपका अनुच्छेद दो सौ अड़तालीस, डी हो जाएगा सही आंसर। राज्यों द्वारा प्रार्थना करने पर भारत की संसद उन राज्यों के लिए किस अनुच्छेद के अंतर्गत कानून बना सकती है? अगर कोई भी राज्य अपने लिए कोई भी प्रार्थना करता है संविधान में अनुच्छेद में, मान लो कोई भी राज्यों के लिए किस अनुच्छेद के अंतर्गत वो कानून बना सकती है, अनुच्छेद बताना है आपको। ठीक है, तो जो अनुच्छेद दो सौ तिरपन के तहत राज्यों द्वारा प्रार्थना करने पर भारत की संसद उन राज्यों के लिए अनुच्छेद के अंतर्गत कानून बना सकती है, दो सौ तिरपन अनुच्छेद के अंतर्गत कानून बना सकती है। तो ऑप्शन सी निकलेगा इसका आंसर है। संविधान के किस अनुच्छेद में अंतर्गत केंद्र सरकार राज्यों के निर्देश देती है? तो इसका आपका सही आंसर निकलेगा ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन।
यहाँ तक के लिए। अगला इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत वित्त आयोग के गठन का प्रावधान है? तो वित्त आयोग के जो गठन है उसका प्रावधान किस अनुच्छेद के तहत है? वो है अनुच्छेद आपका 280, अनुच्छेद 280 ऑप्शन बी एकदम आंसर हो जाएगा, 280 ऑप्शन बी, ठीक है। आगे चलते हैं, 50 क्वेश्चन करवाने वाले हैं आज हम आपको। संपत्ति का अधिकार संवैधानिक अधिकार है, यह बताया गया था। तो ये किस अनुच्छेद में बताया गया था? ये बताया गया था आपका अनुच्छेद 300 कै, ठीक है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में नई अखिल भारतीय सेवा की स्थापना प्रावधान करता है? इसका आंसर निकलेगा अनुच्छेद 312 ऑप्शन बी। संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा लोक सेवाओं को संरक्षण प्रदान किया जाता है? तो ये प्रदान किया जाता है ऑप्शन बी अनुच्छेद 311 के तहत। संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा संघ और राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग का प्रावधान किया गया है? तो ये किया गया आपका अनुच्छेद 315 ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है। अनुच्छेद 315 ऑप्शन डी सही आंसर है। आगे चलते हैं, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में निर्वाचन आयोग के लिए प्रावधान है? इसका आपका आंसर निकलेगा अनुच्छेद 324 में। किसमें? अनुच्छेद 324 ऑप्शन सी हो जाएगा सही आंसर है। तो हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। लोकसभा के एंग्लो इंडियन समुदाय के प्रतिनिधित्व के लिए प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया था? तो ये किया गया था आपका ऑप्शन ए हो जाएगा अनुच्छेद 331 के तहत, ठीक है। अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए एक राष्ट्रीय आयोग गठित करने का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? तो ये आपका किया गया है ऑप्शन ए हो जाएगा अनुच्छेद 338 एवं 338 एक के तहत। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत हिंदी भाषा राजभाषा का दर्जा प्रदान किया गया है? जो हिंदी भाषा है उसको राज्य भाषा का दर्जा प्रदान किया गया है। इसका आंसर सही निकलेगा अनुच्छेद 343 वन में। किस अनुच्छेद में यह प्रावधान किया गया है कि संघ की राजभाषा हिंदी तथा लिपि देवनागरी होगी? तो अगर इसकी बात करें तो ये अनुच्छेद में किस अनुच्छेद में बात की गई है भाषा के बारे में? तो ये बात की गई है आपके अनुच्छेद 343 ऑप्शन बी हो जाएगा राइट आंसर है।
अगला है, भारत के राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा किसके अंतर्गत की जाती है? तो ये अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत की जाती है। राष्ट्रपति शासन लागू किया जा सकता है, जो राष्ट्रपति शासन है वो लागू किया कब किया जा सकता है? तो वो अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत लागू किया जा सकता है। संविधान के किस अनुच्छेद के आधार पर वित्तीय आपात की उद्घोषणा उद्घोषणा राष्ट्रपति करता है? तो अनुच्छेद तीन सौ साठ के अंतर्गत। संविधान में मंत्रिमंडल शब्द का एक बार प्रयोग हुआ है, यह मतलब कौन से अनुच्छेद में हुआ है इसका प्रयोग? तो अनुच्छेद तीन सौ बावन तीन में हुआ है, इसका भाग नंबर तीन में। संसद को संविधान संविधान संशोधन का अधिकार दिया गया है, तो जो संसद को संविधान संशोधन का अधिकार किस अनुच्छेद के तहत दिया गया है? तो ऑप्शन बी हो जाएगा अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी एकदम राइट आंसर निकल के आएगा। किस अनुच्छेद के अंतर्गत जम्मू कश्मीर को भारतीय संविधान द्वारा विशेष स्थिति प्राप्त की गई है? इसका आंसर निकलेगा आपका तीन सौ सत्तर, अनुच्छेद तीन सौ सत्तर। संविधान के किस अनुच्छेद के प्रावधानों के अंतर्गत भारत सरकार द्वारा भारत रत्न, पद्म विभूषण आदि अलंकरण प्रदान किए जाते हैं? तो अनुच्छेद अट्ठारह वन में, ठीक है, ऑप्शन बी निकलेगा। भारतीय संविधान में समानता का अधिकार पांच अनुच्छेदों द्वारा प्रदान किया जाता है, कौन कौन से हैं? तो इसका आपका आंसर क्या निकलेगा? इसका आंसर निकल के आएगा अनुच्छेद चौदह से अट्ठारह, ऑप्शन सी निकलेगा। तो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अंतर्गत नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षण की नियुक्ति होती है? अगर इसके आंसर की बात करें तो इसका आंसर निकलेगा आपका सी। क्या निकलेगा? ऑप्शन सी निकलेगा, एक सौ अड़तालीस, अनुच्छेद एक सौ अड़तालीस के तहत, ठीक है। आगे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। निम्न में से भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद का उपयोग अभी तक नहीं किया गया है? तो जो अनुच्छेद आपका तीन सौ छह है इसका उपयोग अभी तक नहीं किया गया है एक बार भी, ठीक है। राज्य में विधान परिषद के प्रावधान से संबंधित है, तो ये है आपका अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर।
भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अनुसूचित जातियों तथा अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण प्रावधान किया गया है? ये आपका 330 में किया गया है, ठीक है। मौलिक अधिकारों के रूप में 6 से 14 वर्ष के आयु के सभी बच्चों को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा प्रदान करना करता है। कौन इस कौन सा अनुच्छेद है? तो अनुच्छेद 21 क्या है, ऑप्शन बी निकलेगा आंसर। संविधान का कौन सा अनुच्छेद पंचायती राज को परिभाषित करता है? तो जो आपका अनुच्छेद 243 है, ये पंचायती राज्यों को परिभाषित करता है। संविधान के किस अनुच्छेद में नगरपालिका के लिए वित्त आयोग के गठन का प्रावधान है? तो इसका हो जाएगा 243 वाई, ठीक है। बी आर अंबेडकर, भीमराव अंबेडकर ने किस अनुच्छेद को संविधान की आत्मा व हृदय कहा था? तो अनुच्छेद आपका बत्तीस को, ठीक है। लास्ट और अंतिम क्वेश्चन है आपके लिए, इसका आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है सभी लोगों को, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। आपको बताना वीडियो कैसी लगी, अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना है, अपने सभी दोस्तों के पास वीडियो को शेयर करना है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द। जय हिंद, जय भारत। सभी लोग हंसते हुए मुस्कुराते हो।